हेलो गाइस, तो आज हम आप सभी लोगों को फिर से लेकर आ चुके हैं क्लास ट्वेल्व के फिजिक्स यानी भौतिक विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों की एक प्रैक्टिस क्लास। तो आज के इस क्लास में हम लोग फिर से डिस्कस करने वाले हैं पंद्रह क्वेश्चंस। गाइस, इसमें से कितने क्वेश्चंस आप सभी लोगों को सीधे सीधे आ रहे थे लास्ट टाइम में, आप सभी लोग वीडियो के अंतिम में कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके हमें बताइएगा। देखिए, हमारे इस क्लास का मेन उद्देश्य यह है कि आपको ये सभी क्वेश्चंस याद रहें, भूले ना, क्योंकि चैप्टर वन पढ़ने के बाद आप सभी लोग क्या करते हो, छोड़ देते हो। जब छोड़ देते हो वहीं से क्या होता है, दिमाग से धीरे धीरे भूलने स्टार्ट हो जाता है। अगर ऐसे वीडियोज आपके सामने, छोटा छोटा वीडियो दस मिनट बारह मिनट का वीडियोज आप सभी के सामने आता रहेगा तो चीजें याद होती रहेंगी। आगे हम लोग इसी तरह से सब्जेक्टिव क्वेश्चन का भी लेकर आएंगे, ठीक है। तो चलिए आ, क्लास शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले हमेशा की तरह सुबह सुबह एक बार मां सरस्वती का नमन करते हैं। आप सभी लोग मां सरस्वती का नमन करिए और सभी लोग लिखिए जय मां सरस्वती। और हाँ, मां सरस्वती का नाम लेकर पूरे दिन पूरी ताकत के साथ में, क्षमता के साथ में पढ़ने का एक संकल्प लीजिए, मेहनत स्टार्ट कीजिए। और हाँ, जो बच्चे अभी तक बोर्ड एग्जाम 2024 की तैयारी एक सिस्टमेटिक तरीके से स्टार्ट नहीं किए हैं, आप सभी लोगों के लिए हम बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्लासेस शिखर बैच 2024 में दे रहे हैं। यहां पर आपको पूरी तरीके से तैयारी कराई जा रही है, डेली लाइव क्लासेस दी जा रही है, वो भी सभी Subject की डेली लाइव क्लासेस सभी Subject की दी जा रही है बेहतरीन तरीके से, एक एक चीजें एकदम आपको समझाते हुए। और लाइव क्लास अगर आप ज्वाइन कर रहे हैं शिखर बैच तो आपको कोई भी ऑफलाइन कोचिंग जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन कुछ लोग कहेंगे सर अगर कुछ चीजें नहीं समझ में आई तो कैसे जाएंगे, इसके लिए आपका होता है लाइव डाउट क्लास, वहां से पूछ सकते हो या फिर टेलीकॉलिंग के जरिए आप लोग डाउट क्लास पूछ सकते हो। और बहुत जल्दी ऐप में बहुत अच्छा अपडेट आने वाला है डाउट्स को लेकर, उसके जरिए भी आप लोग डाउट पूछ सकते हो बेहतरीन तरीके से, आपको कोई भी डाउट रह नहीं जाएगा। ऑनलाइन टेस्ट आपका हर सैटरडे के दिन होता है ताकि आपकी तैयारी बेस्ट हो सके, आप बेहतरीन कर सकें। और इसके साथ साथ में कुछ बच्चे कंफ्यूज होते हैं, सर कौन सा बुक लें, कैसा बुक लें, किस पब्लिकेशन का बुक लें, किस राइटर का बुक लें। भाई आप अगर बैच को ज्वाइन करते हैं आपको कोई भी बुक लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि हम आपको हर चैप्टर वाइज बुकलेट दे रहे हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चंस दे रहे हैं सोल्यूशन के साथ। बुकलेट में आपको बुक से भी बेहतरीन लैंग्वेज में, जो कि हमने और हमारी टीम ने पूरा बुक को लिखा, ऐसा बुकलेट आपको दिया जा रहा है ताकि आपको अलग से कोई भी बुक लेना ना हो, केवल मेहनत से पढ़ाई करना हो। और ये सभी चीजें सभी Subject का, physics, chemistry, math, English, bio, सभी Subject का पूरे साल के लिए इन सभी चीजों का फीस है मात्र उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए। अब अगर इस समय आप ज्वाइन करते हैं तो होली के शुभ अवसर में इस समय आपका डिस्काउंट चल रहा है। इस समय शायद पचास बच्चों के लिए डिस्काउंट पंद्रह सौ निन्यानवे हुआ था, पचास बच्चों के लिए था। अगर पचास बच्चे पूरे हो चुके होंगे तो अगले पचास बच्चों के लिए फीस सत्रह सौ निन्यानवे है। तो आप देख लीजिएगा, इतने में आपके सभी Subject का पूरी तैयारी पूरे साल तक कराई जा रही है, एकदम जीरो से शून्य से शिखर तक। आप कक्षा ग्यारह पढ़े हो या ना पढ़े हो, चीजें आपको पूरी तरीके से समझ में आएगी। साथ में आपको सबसे बड़ी चीज इसमें मिला जो कि आपको ऑफलाइन में कभी नहीं कराई जाती है, यह है कंप्लीट सिलेबस। ऑफलाइन वाले तो जरूरी तक कंप्लीट सिलेबस नहीं करा, यहाँ पर आपको कंप्लीट सिलेबस अगस्त तक कंप्लीट करा दिया जाएगा, थियरी प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ में, साथ में मॉडल पेपर और गेस पेपर भी दिया जाएगा, ताकि आप बोर्ड में आसानी से 90 प्लस फोर। सर ज्वाइन कैसे करना है? सिंपल काम करना है, आपको Alpha Institute Pro App को डाउनलोड करना है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर ये नंबर है नौ सौ तीस पांच सौ सतहत्तर तेरह पचहत्तर, इस नंबर पे एक बार Call कर लीजिएगा, नहीं रिसीव होता है दो बार कर लीजिएगा, पांच बार कर लीजिएगा, निश्चित रूप से आपको पूरी जानकारी इस नंबर पे दे दी जाएगी। अगर आपको ज्वाइन करना तो इस समय आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि 50 बच्चों के लिए छूट 1599 फीस हुआ था और अगले 50 बच्चों के लिए 1799 हुआ था, उसके बाद फिर से ये 1999 हो जाएगा। अगर ज्वाइन करना तो आप इस समय कर सकते हैं, क्योंकि इस समय आपके पास होली के शुभ अवसर पर डिस्काउंट चल रहा है, वो भी मैं तो सभी बच्चों के लिए नहीं कर पाया हूं, इसके लिए मुझे माफ करिएगा, क्योंकि मेरी क्षमता नहीं है कि मैं सभी बच्चों को कर सकता हूं, क्योंकि मेरे यहाँ भी काफी लोग हैं जो कि आपको कंटेंट बना रहे हैं, सब चीजें दे रहे हैं, ये सभी चीजों का देना पड़ता है, मजबूरी समझ सकते हैं, आप समझ सकते हैं यहाँ पे कितने लोग, कितनी टीम काम कर रही है, साथ में ये सब लाइटिंग, बिजली बिल, ये सब चीजें करनी पड़ती है, इसलिए आपको छोटी सी फीस ली जा रही है, आप इतना कर सकते हैं। अगर आप फीस बेहतरीन तरीके से अगर पढ़ाई करना चाहते हैं तो इतने फीस आपके लिए कुछ भी नहीं है, ठीक है। इतना में आपको सब Subject मिल जा रहा है, physics, chemistry, math, English, bio, ठीक है। चलिए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन आप सभी लोगों के सामने, ये सब चीजें आपको मैंने पढ़ा दिया है, आप सभी लोग एक बार Alpha Institute Pro App download करके जरूर देखिएगा, वहां पे सब चीजें आपको मिल जाएंगी, ठीक है। किसी गोली चालक के पृष्ठ के अंदर प्लस क्यू आवेश रखा गया है, तो संपूर्ण पृष्ठ से निकलने वाला वैद्युत फ्लक्स क्या होगा? बताओ, वैद्युत फ्लक्स क्या होगा? अरे गॉस के नियम पर यह वैद्युत फ्लक्स निकलता है, वैद्युत फ्लक्स phy इक्वल टू हो जाएगा सिग्मा क्यू, यानी कुल आवेश, आवेश अपान अपसालन नाट, अपसालन नाट यही तो होता है। ऑप्शन नंबर ख सही है। अब देखो जिसको भी ये क्वेश्चन आ रहा है, नीचे कमेंट बॉक्स है, तुरंत कमेंट कर दो एक का ख, इस तरीके से, तब आपकी तैयारी होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब मैं कोशिश करूंगा ऐसा वीडियो आपको सुबह में मॉर्निंग में दे दिया करूं ताकि प्रैक्टिस आपका होता रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि जब किसी वस्तु को आवेशित किया जाता तो उसका द्रव्यमान क्या होगा। मैंने आपको क्लास में बहुत ही अच्छे से समझा रखा था कि जब किसी वस्तु को धनावेशित किया जाता है, पॉजिटिव धनावेशित किया जाता है, तो द्रव्यमान जो होता है उस वक्त का द्रव्यमान होता है वो घटता है। अगर ऋणावेशित किया जाता है तो द्रव्यमान जो होता है यह क्या होता है, बढ़ता है। यह मैंने आपको बहुत ही बढ़िया से बता रखा था, लेकिन इस ससुरा क्वेश्चन में यह नहीं बताया कि धनावेशित किया जाता है, ऋणावेशित किया जाता है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा घट भी सकता है, बढ़ भी सकता है, मुझे नहीं पता क्या हो सकता है, नहीं हो सकता है, कुछ तो कुछ होगा ही, घटेगा भी बढ़ेगा भी। अगर धनावेशित किया जाएगा तो घटेगा द्रव्यमान, ऋणावेशित किया जाएगा तो द्रव्यमान बढ़ेगा। ये मैंने आपको पहले भी बता रखा है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, वन कुलाम में कितना स्टेट कुलाम होता है? वन कुलाम में कितना स्टेट कुलाम होता है? तो मैंने आपको बताया था वन कुलाम में कितना होता है?
वन कुलाम में होता है थ्री इंटू टेन के power nine E S U stat coulomb होता है। ये मैंने आपको बता दिया था स्टेट कुलाम। अगला क्वेश्चन देखो भाई, अगला क्वेश्चन क्या है बाबू, ध्यान से समझना। स्थिर वैद्युत क्षेत्र होता है, मैंने बताया था स्थिर वैद्युत क्षेत्र कैसा होता है, संरक्षी होता है। इसके बारे में मैंने बहुत ही अच्छे से डिस्कस किया था, चीजें भूलना मत, ऐसे क्वेश्चंस बार बार पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप सभी के सामने कि स्थिर आवेश उत्पन्न करता है। मैंने आपको तीन चीजें बताई थी, तीन चीजें बताई थी। देखो आदमी या लड़की, लड़का या लड़की, तीन तरीके के हो सकते हैं। या तो स्थिर हो सकते हैं, स्थिर, स्थिर का मतलब मैंने आपको बताया था कि बस जिसके साथ उनका चल रहा है उन्हीं के साथ रहेंगे, है ना। या फिर वो गतिमान हो सकते हैं, मैंने ये भी बताया था, है ना। या फिर त्वरित हो सकते हैं। त्वरित का मतलब सर क्या होता है? त्वरित का मतलब किसी के साथ चल रहा है, उसके साथ साथ में किसी और के साथ उनका अफेयर चलने लगा। मैंने बताया था जो स्थिर आवेश होते हैं या स्थिर लोग होते हैं, आवेश होते हैं, वह क्या, कौन सा, कौन सा क्षेत्र उत्पन्न करते हैं? चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करते हैं। ये याद, सॉरी, वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न करते हैं। याद रखना, क्वेश्चन पूछता है। और जो गतिमान आवेश होते हैं ये कौन सा क्षेत्र उत्पन्न करते हैं? चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करते हैं। और जो त्वरित आवेश होते हैं ये वैद्युत चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करते हैं। ये तीन प्रकार का हो जाए, है ना, तीनों याद करना। त्वरित आवेश, तो यहां से पूछा स्थिर आवेश, तो स्थिर आवेश केवल वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा। जो त्वरित आवेश होगा, जो साथ साथ में कई लोगों को घुमा रहा है, वो विद्युत चुंबकीय दोनों तरह का क्षेत्र उत्पन्न करेगा। और जो गतिमान होता है, मतलब आज इसके साथ, कल उसके साथ, परसों उसके साथ, वो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करेगा, है ना। इस तरह का मैंने कंसेप्ट आपको बता रखा है। चलो समझने वाले समझ गए होंगे, बाकी हम कहां से बोल रहे हैं ना। देखो ये क्वेश्चन है, मुक्त आकाश यानी अपसालन नाट की वैद्युतशीलता क्या हो जाएगी? तो अपसालन नाट की जो मान होता है क्या होता है, eight point eight five into ten power minus बारह होता है। यह आप लोगों को पता होगा, पक्का पता होगा, आप लोग कहीं ना कहीं देखे होंगे, जाने होंगे। यदि दो आवेशों के बीच की दूरी दुगनी कर दी जाती है तो उनके बीच लगने वाला बल क्या होता है? देखो इसके लिए मैंने आपको एक मतलब ट्रिक बता रहा हूं। देखो या फिजिक को देखो, चूंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ट्रिक से किया जाता है, सब्जेक्टिव में पूछता है इसको सॉल्व करते, ऑब्जेक्टिव नहीं इसको ट्रिक के साथ करेंगे। F is equal to formula होता है K Q one Q two upon R square. यानी कि इस फार्मूले से स्पष्ट है कि ये एफ बल जो है ये प्रोपोर्शनल है वन अपान आर.
ठीक है भाई, पहला कंडीशन है, यानी कि यह आर स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, मतलब कि अगर दुगुनी दूरी कर जाती है, दो गुना कर जाता है, दूरी को दो गुना किया जाता है, तो क्या करेंगे हम लोग, एफ का जो प्रोपोर्शनल हो जाएगा वन अपान दो का स्क्वायर गुना हो जाएगा। भाई दोगुना किया जाता मतलब एफ कितना हो जाएगा, वन अपान चार गुना हो जाएगा, सीधी सी बात। भाई अगर तीन गुना किया जाता तो कितना होता, वन अपान तीन का स्क्वायर कर देते, वन अपान नौ, नौ गुना हो जाता। अगर पांच गुना किया जाता तो वन अपान पांच का स्क्वायर कर देते, कितना हो जाता, पच्चीस गुना हो जाता ना। ये ट्रिक है, जितना गुना किया जाता उतना का स्क्वायर कर देते हैं, क्योंकि नीचे one upon R square, R square मतलब जितना गुना किया जाएगा उसमें उतना रख के स्क्वायर स्क्वायर करते जाएंगे, आंसर आता है। ये ट्रिक है। यहाँ पे दो गुना पूछा है तो दो गुना वन अपान टू का स्क्वायर किए, तीन गुना पूछेगा तो वन अपान तीन का स्क्वायर करेंगे, चार गुना पूछेगा तो वन अपान चार का स्क्वायर करेंगे। बाबू बात समझ में आ रही है क्या? आ रही होगी, मुझे लग रहा है पक्का आ रही है, आपको कमेंट से मुझे लग रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ई वैद्युत क्षेत्र में पी वैद्युत द्विध्रुव पे लगने वाला बल आघूर्ण क्या होता है? बल आघूर्ण टाउ इज इक्वल टू क्या होता है, पी ई साइन थीटा होता है। मैं आपको बता रखा है tau is equal to P sine theta को हम लोग पी क्रॉस ई भी लिख सकते सकते हैं ना। तो यहाँ पे कौन सा सही हो जाएगा, P cross E, option number कौन सा, ऑप्शन नंबर का सही हो जाएगा। मैंने बताया था साइन होता तो क्रॉस किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे क्या है, एक वैद्युत द्विध्रुव जिसकी दूरी अक्ष से दूरी आर है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी हो जाएगी? देखो भाई वैद्युत द्विध्रुव के कारण मैंने दो स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता बता रखा है। एक तो होता है अच्छी स्थिति में, अच्छी स्थिति में है ना, अच्छी स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता मैंने बता रखा है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता E is equal to K two P upon R cube होता है। अरे गुरुजी हमारे अपलाइन वाले मास्टर के टू पी नहीं बताए, उन्होंने तो ये बता रखा है E is equal to one upon four pi epsilon naught two P upon R cube. अरे भाई आपके अपलाइन वाले मास्टर गलत नहीं बताए, वो गुरुजी हैं, सही बताए हैं, लेकिन ये याद करना आसान है, मैं यही बताता हूं। नेक्स्ट होता है निरक्षीय स्थिति। निरक्षीय स्थिति में मैंने आपको बताया है, याद होना चाहिए दोनों, क्या E is equal to K P upon R ना। तो एक चीज देखो, मैं जो चीज दिखाना चाहता हूं, ई यहां पे है, आर क्यूब यहां है, ई यहां पे आर क्यूब यहां है, मतलब ई यहां पे आर क्यूब के समानुपाती होगा, ऑप्शन नंबर दस। ट्रिक से क्वेश्चन करना सीखो, ट्रिक से क्वेश्चन करना सीखो, तब मजा आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, किसी खोखले गोले के कारण चालक के भीतर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी? यह क्वेश्चन खतरनाक है, याद करो वह दिन जब मैंने आपको बता रहे थे, हम लोग आपको समझा रहे थे कि जब आप पढ़ोगे नौकरी लगेगी, जब नौकरी लगेगी तो शादी होगा, मतलब छोकरी मिलेगी।
और साथ में फोर व्हीलर भी इस समय सबके साथ ही मिल जा रहा है, ग्रुप डी वालों को फोर व्हीलर मिल रहा है, आप देख ही रहे होंगे। जब फोर व्हीलर में बैठा के मौसम थोड़ा मासूम हो, मौसम रोमांटिक हो, मतलब बरसात का मौसम है, बिजली तड़क रही है, आप फोर व्हीलर में जा रहे हो, इसे ये कार है आपका, अरे नहीं कार ऐसा नहीं होता सर, कार ऐसा होता है, ये कार है, नीचे चक्के लगे हुए हैं, जा रहे हो आप, यहाँ खुड़ुक खुड़ुक करके बैठे हो, क्या क्या कर रहे हो आप, आपसे ज्यादा कौन जानता है ना। बिजली तड़केगी फिर भी अंदर बैठे हुए आपको बिजली नहीं लगेगी, क्यों? क्योंकि जब कोई भी सतह एक तरह से क्या होता है, चालक सतह होता है, ऐसी चालक से बना होता है, तो उस पे जो वैद्युत क्षेत्र दिया जाता है उसके चालक के सतह पर ही रह जाता है, अंदर नहीं जाता है। ये क्वेश्चन गलती कर दिया हमसे पूछ के, गलती यह किया है ये क्वेश्चन वाला ने कि किसी आवेशित खोखले गोले, खोखला गोला है, के भीतर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता पूछ लिया, जबकि मैंने आपको समझा रखा था कि जो आवेश होगा वो बाहर ही रहेगा, अंदर तो जाएगा नहीं, तो ऑप्शन नंबर ग सही हो जाएगा, भीतर जीरो हो जाएगा। कितना मजेदार क्वेश्चन था, हम लोग 10 क्वेश्चन बेहतरीन तरीके से कर चुके हैं, सिस्टम से किए हैं, दसों क्वेश्चन समझ के किए हैं, मजेदार हैं, मजे तरीके से किए हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन आप सभी लोगों के सामने है और मैं ग्यारहवां क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क देना चाहूंगा और मैं सभी से कहना चाहूंगा डिस्क्रिप्शन में, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा Alpha Institute Pro App का, वहां पे डाउनलोड करिए, जरूर वहां पे जाइए, सभी लोग को उसको देखिए, बहुत ही बेहतरीन तरीके से पढ़ाया जा रहा है। यकीन मानना गांव के बच्चों के लिए जो जिनके यहाँ पे सही कोचिंग नहीं मिल रहा है, ये अभाव में पढ़ नहीं पा रहे हैं, उनके लिए ये रामबाण है, इतना समझ लेना। और हाँ, इतना ही नहीं, आपको, आपको आ, अगर ये लगता है सर नेट पैक बहुत महंगा है तो उसका भी टेंशन नहीं लेना, हम लोग नेट पैक भी करा के देंगे, लेकिन आपको पढ़ना होगा। इसके लिए आपको Alpha Institute Pro App पर ही स्कॉलरशिप टेस्ट होता है, होगा संडे के दिन अलग से, आप फ्री में टेस्ट दे सकते हो। टेस्ट में अगर आपका टॉप पोजीशन रहा तो आपका नेट पैक की गारंटी मेरी है, आपको जो हमारी तरफ से नेट पैक करा के दिया जाएगा, आप पढ़ाई करना। नेट पैक का मतलब क्योंकि आप कोर्स लिए हो तो नेट पैक करना ही पड़ेगा ना पढ़ाई करने के लिए, नेट पैक आपको मेरे तरफ से दिया जाएगा, पढ़ाई करना बस, ठीक है। नेट पैक दिया जाएगा और उसका पैसा दे दिया जाएगा, ठीक है। तीन महीने का नेट पैक हो जाएगा आपका, है? इस तरीके से आपकी हो जाएगी तैयारी। इस समय ये शिखर, शिखर बैच जो है एक तरह से डिस्काउंट पे है, जिसको भी ज्वाइन करना है ज्वाइन कर ले, लेट ना करे, ये मैं सभी को सलाह देना चाहूंगा। और रही बात ये पीडीएफ, पीडीएफ मैं टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, है ना। इसमें पंद्रह क्वेश्चन है, पांच क्वेश्चन एक्स्ट्रा है, उस पांच क्वेश्चन को अपने से देख लेना सभी लोग, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सभी को जय मां सरस्वती। और जिसको भी ज्वाइन करना है फटाफट इस नंबर पे नौ सौ तीस पाँच सौ सतहत्तर तेरह पचहत्तर, देर ना करें, Call करें और अपनी तैयारी स्टार्ट करें, क्योंकि देर करेंगे तो पीछे ही हो जाएंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सभी को जय मां सरस्वती।